हमारी नीला प्लैनेट की सुंदरता तब बढ़ जाती है जब इसमें पक्षियों की सुंदरता बढ़ते हैं। आसमान से लेकर पानी तक सभी जगह पे राज है इनका। यहाँ पर हर कोई स्पेशल है, कोई उड़ने के लिए तो कोई तैरने के लिए, कोई अपना आवाज़ के लिए तो कोई अपना सुंदरता के लिए। और इसी सुंदरता का अंदर छिपी हुई है peacock यानी कि मोर। इसका वैज्ञानिक नाम है पैवो क्रिस्टाटस और ये फैसिनेटेड परिवार का एक जीव है। एक मोर अपना ज़िंदगी में 20 साल तक जिंदा रहते हैं। और इसका बारे में एक खास बात तो ये है, हम फीमेल और मेल दोनों को ही मोर कहते हैं। India में सबसे ज़्यादा नीला रंग के मोर मिलते हैं, लेकिन इसके अलावा हरा रंग के भी मोर होते हैं, लेकिन वो सिर्फ बर्मा में मिलते हैं। एक मोर के शरीर में 35 से 50 इंच तक, यहाँ तक कि 60 इंच का भी लंबे पंख होते हैं और इसका पूंछ का पंख और भी विशाल होते हैं। इसका हर एक पंख नीला और ब्रॉन्ज कलर के होते हैं और इसका परफेक्ट शेप में बहुत सारा रंग भी होते हैं। कोर्टशिप डिस्प्ले में जब मेल मोर नाचते रहते हैं तब इसका आखिरी क्लाइमेक्स में यह अपना पूंछ का हर एक पंख हिलाता रहता है, जो पूरा एक शाइनी लुक देता है। जो मेल मोर होते हैं उसका सर पे एक एंटेना जैसा मुकुट रहते हैं, बिल्कुल एक राजा की तरह। पर फीमेल मोर में ऐसा कुछ नहीं होता। जंगल में मोर एक साथ मिलकर एक एक दल में रहते हैं। दिन की रोशनी में ये जंगल का नीचे वाले भूमि पे विचरण करते हैं और रात के अंधेरा पे यह जंगल की सबसे ऊंची पेड़ में रहते हैं। वर्षा के मौसम में ये प्रजनन के लिए मिलन करते हैं और प्रजनन के समय एक मेल मोर अपने साथ 4 से 5 फीमेल लेकर एक दल बनाता है, जिसे मास्टर कहा जाता है। और हर एक दल एक साथ 8 से 10 तक अंडे देता है। इसका अंडे का रंग प्योर व्हाइट होता है और ये मिट्टी से बने छोटे गुफा में अंडा देता है। लगभग 18 से 30 दिन बाद अंडे से बच्चा बाहर आते हैं और इसका शरीर में नीले पीले रंग का पंख रहते हैं। इसकी उम्र बढ़ने के साथ साथ इसका पंख भी बड़ा होते रहते हैं। इसका उम्र 3 साल होने के बाद ये अपने वंशज को आगे बढ़ाने के लिए यानी कि प्रजनन के लिए खुद तैयार हो जाते हैं। लेकिन मेल मोर 2 साल की उम्र में ही ब्रीडिंग के लिए तैयार होते हैं। मोर देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इसीलिए हमें ज़्यादातर चिड़ियाघर में मोर दिखाई देता है। यहाँ तक कि कुछ लोग अपना हॉबी मिटाने के लिए भी मोर पालते हैं। इंडोर में यानी कि बंदी घरों में मोर ज़्यादा तक जिंदा नहीं रह सकते। यहाँ पर यह बहुत ही जल्दी एग्रेसिव हो जाता है।
गर्मी या सर्दी का मौसम में नीला रंग के मोर को कुछ नहीं होता, ये हर तरह के मौसम सर्वाइव कर सकते हैं। लेकिन हरा रंग के जो मोर होते हैं वो सर्दी का मौसम को सर्वाइव नहीं कर सकते। जंगल में सुबह के समय मोर को ज़्यादा देखा जाता है और दिन की तापमान बढ़ने से ये घने जंगल में खो जाते हैं। लेकिन जब सूरज ढलने लगते हैं तब न जाने ये कहाँ से निकल कर आते हैं और पानी के लिए एक साथ मिलकर विचरण पे निकलते हैं। मोर का पंख होते हुए भी ये ज़्यादातर उड़ नहीं सकते। ये ज़्यादातर समय भागने के लिए अपना पैर के इस्तेमाल करते हैं और बहुत ही कम समय उड़ के भागते हैं। इसका खाने का लिस्ट काफ़ी लंबा है क्योंकि ये सरभक्षक है। मोर ज़्यादातर कीड़े मकोड़े, घास पत्ते, हर तरह के फ्रूट्स सब कुछ खाते हैं। यहाँ तक कि ये इंसान का पॉटी भी नहीं छोड़ते। मोर एक बहुत ही सुंदर सा पक्षी है। इंडियन गवर्नमेंट के अनुसार India में अब लगभग 1 लाख के ऊपर मोर है, लेकिन दिन का दिन इसका संख्या कम होते जा रही है क्योंकि इसका स्वादिष्ट मांस और रंगीला पंख के लिए बहुत ही लोग इसे खुलेआम शिकार कर रही है और इसके अलावा देश के बाहर इसे अनऑफिशियली एक्सपोर्ट भी किया जा रही है। ये सब गैर कानूनी हमें ही रोकना होगा और हमारे प्रकृति को उसका सुंदरता की कोई कमी ना हो, इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा। अगले दिन हम फिर मिलेंगे नए कोई जानवर के साथ। तब तक के लिए प्यार में रहिए हमारे और प्रकृति के साथ।